Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है आने वाले दो सप्ताह में आपकी कौन सी विश पूरी होगी। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी सिचुएशन का according आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं आने वाले दो सप्ताह में आपकी कौन सी विश पूरी होने वाली है। ये एक timeless reading है गाइस, तो आप जब कभी भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। ओके, देखो गाइस, आपका किया अच्छा कर्म आपके आड़े आएगा किसी बात को लेकर, जिस बात को लेकर निराशा है या जिस बात को लेकर, क्योंकि यहाँ पर नाइन और सिक्स की एनर्जी है तो एक विपरीत परिस्थितियाँ आपको नज़र आ रही है गाइस। हो सकता है जीवन के प्रति नज़रिया भी आपका बदल रहा है। कुछ चीज़ों में कह सकते हैं गाइस कि एक निराशा उत्पन्न हो रही है आपको, एक मून वाली एनर्जी यहाँ पर फील हो रही है कि कहीं ना कहीं किसी इंसान को ये लगता है ना कि मेरी लाइफ में कुछ चीज़ें हिडन है, कुछ छिपी हुई है, कुछ बुरी चीज़ें ऐसी है कि अगर आपके सामने आ गई, मतलब इनडायरेक्टली किसी इंसान को पता है, है ना, कि कुछ चीज़ें आपके लिए अच्छी नहीं जा रही है, या हो सकता है कि कोई इंसान ऐसे हैं जो आपके आपके साथ झूठ बोल रहे हैं या आपके साथ धोखा करने की कोशिश कर रहे हैं, या कुछ ऐसा गाय जिस जिसके बारे में कहीं ना कहीं आपको आभास है और आपको लग रहा है कि अगर चीज़ें आपके सामने आ गई ना एक बार खुलकर तो आप सहन नहीं कर पाओगे, तो कहीं ना कहीं आप इग्नोर कर कर रहे हो, जानबूझकर ना कुछ चीज़ें आपको आभास होने के बाद में भी इग्नोर कर रहे हो, बुरी चीज़ों को इग्नोर कर रहे हो। जैसे एक होता है ना कि कोई इंसान खाई को चुपचाप पार करने की कोशिश कर रहा है, कि अभी समय यही बात की मांग कर रहा है कि रास्ता चुपचाप काट लो आप, है ना। आपको ऐसा लग रहा है कि जैसे कहते हैं ना, एक तरफ खाई है एक तरफ पानी है, तो आपको ऐसा लग रहा है जाए तो जाए किधर, दोनों ही तरफ आपको खतरा नज़र आ रहा है। बट आप एक चीज़ नहीं देख रहे गाइस कि एंजल साइन आपको मिल मिल कर आपको एक रास्ता, एक डायरेक्शन दिखा रहे हैं, आपका ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ चीज़ों में अभी आपका ध्यान भटक रहा है गाइस, है ना। और एक अच्छी चीज़ मुझे यही लग रही है कि आप में एक वो अच्छी बात आ रही है कि आप खुद इन चीज़ों पर से ध्यान हटाकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो कि मैं जितना इन चीज़ों को, इन नेगेटिविटी को, इन नेगेटिव सिचुएशन को इग्नोर करूँगा करूँगी, ये मेरे लिए अभी के लिए बेहतर होगा।
एक्चुअल में अभी आपके साथ एक चीज़ें बहुत हो रही होगी गाइस कि या तो आपके घूमना फिरना बहुत हो रहा होगा। घूमना फिरना मैं ये नहीं कह रही कि एंजॉय के लिए या या ट्रैवल करने के लिए, अच्छे मोमेंट फैमिली के साथ बिताने के लिए, इस वजह से ट्रैवल हो रहे होंगे ना। अभी ट्रैवल आपके जैसे कह रहे हैं ना कि आप एक जगह पर बैठकर ओवर थिंकिंग ना करो कि कोई बात आपके दिमाग में ना गूंजती रहे, है ना। कुछ चीज़ों को आप अनफोल्ड अभी नहीं होने देना चाहते। आप मन में ये सोच रहे हो कि एक बार मैं या तो या तो मेरी लाइफ में मुझे सफलता मिल जाए, या मैं मेंटली इतना स्ट्रांग हो जाऊँ, ठीक है, कि मैं उसे सहन करने योग्य हो जाऊँ, या उस चीज़ का मुझ पर इफेक्ट ना पड़े, उसके बाद में मुझे पता चल जाए तो दिक्कत नहीं, ठीक है। या फिर ऐसी भी चीज़ें हो सकती है गाइस कि आप कुछ चीज़ें जानने की कोशिश कर रहे हो, अनफोल्ड कर, करने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन समय उन चीज़ों के लिए आपको आ, समय सोच रहा है कि आप रेडी नहीं हो। तो अब भी कुछ चीज़ों में आपको आगे बढ़ाया जा रहा है। सिचुएशन दोनों तरीके की हो सकती है गाइस। किसी के लिए ये भी हो सकता है कि आप इग्नोर कर रहे हो, किसी के लिए ये भी हो सकता है कि सिचुएशन अभी आपको पता भी नहीं चल रही है। दोनों तरीके के हालात हैं। अभी आपकी लाइफ में एट प्रेजेंट क्या चीज़ें चल रही है कि आपको आगे बढ़ाया जा रहा है, ठीक है, आपको एंजल साइन दिए जा रहे हैं, कुछ आपके अच्छे कर्मों के रिवॉर्ड आपको मिल रहे हैं। वो किस रूप में कि बुरी चीज़ों पर से आपका ध्यान हटे और आप लाइफ में आगे बढ़ो। कोई ब्लेसिंग आप तक पहुँचे गाइस, कुछ अच्छा आपकी लाइफ में हो, कुछ धीरे धीरे करके छोटे छोटे स्तर पर आपकी लाइफ में बदलाव हो, कुछ चेंजेस का सामना आप कर रहे हो गाइस। आपका मन अस्थिर है, मुझे पता है, है ना, मन में अंधकार छाया हुआ है, मन कहीं पर भी नहीं लग रहा है कि अगर मूवी देखें तो वहाँ पर मन नहीं लग रहा है, अगर कहीं बाहर जा जाकर आएँ तो वहाँ पर मन नहीं लग रहा है, किसी से बातचीत करें तो मन नहीं लग रहा है, अकेले बैठने पर भी मन नहीं लग रहा है कि मैम क्या करें। बिल्कुल मन में इतनी बेचैनी आ रही है कि समझ से परे हैं। अभी तो इन दिनों में कह सकते हैं कि आपकी एनर्जी का इतना उतार चढ़ाव होना, इतना संवेगों का उफान मारना, ये चीज़ें आपके साथ चल रही हैं कि कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, बस केवल अकेले बैठ रहे हैं तो दिमाग में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता जा रहा है। ये हटेगा गाइस। एक्चुअल में यहाँ पर यही चीज़ें कही जा रही है कि आपका लाइफ के प्रति नज़रिए को बदला जाएगा, आपका ध्यान इन चीज़ों पर से हटाया जाएगा ताकि आपके लिए कुछ चीज़ें आसान हो पाए। अब यहाँ पर क्या होगा आपके लिए, है ना, आने वाले दो सप्ताह में आपकी क्या विश पूरी होगी। आप ये चाहते हो कि मन की स्थिरता मिल जाए, मालिक मन का सुकून मिल जाए, इन बुरी सिचुएशन से आपका ध्यान हटते हुए आपकी लाइफ में किसी बात को लेकर सक्सेस आपको मिलती हुई नजर आएगी। किसी प्रॉब्लम से आपको निकालने में आपके पूर्व के किए गए कर्म जो है ना वो आड़े आ रहे हैं, है ना। या ये भी हो सकता है गाइस कि कोई प्रॉब्लम जो आपको लग रही है घटित हो जाएगी, उस प्रॉब्लम से आप बच जाओगे। और ये क्यों बचोगे? क्योंकि आपके कुछ कर्म इतने विशेष किए हुए हैं जो कहीं ना कहीं सपोर्ट के रूप में आपके आगे आड़े आएंगे गाइस।
है ना। कोई स्थिति से आपको बचाया जा रहा है। मे बी हो सकता है आपको लगे कि इतनी बड़ी प्रॉब्लम होने वाली थी और उससे आप बच गए बाल बाल। मे बी देखो, मुझे ऐसा भी लग रहा है गाइस कि या तो हाल फिलहाल में आपके साथ ये घटना हो गई है, या थोड़ा सावधान रहना, बाहर आओ जाओ ना, थोड़ा घूमने फिरने में सावधान रहना, कहीं आपको चोट ना लगे। हालांकि यहाँ पर एक चीज़ बड़ी ऐसी नज़र आ रही है कि जैसा मैंने कहा कि ये घटना शायद आपके साथ हो गई कि बाल बाल किसी एक्सीडेंट से आप बचे हो। ये हुआ होगा, किसके साथ हुआ है ये बताना गाइस, कि बाल बाल आप किसी एक्सीडेंट से बचे हो गाइस, आपको भयंकर तरीके की चोट लगते लगते बची है और ये आपके लिए बेहद ज़रूरी था, बेहद ज़रूरी था कि मालिक ने बचाया है। जैसे होता है ना कि किसी इंसान पर ही सभी प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी, अगर वो बीमार हो जाए, उनके साथ कुछ गलत हो जाए, तो वो फिर अपनों का ख्याल कैसे रखे। वो अपने आप में गिल्ट में चले जाएंगे कि अब वो औरों से सेवा करवा रहे हैं, जबकि वो करना नहीं चाहते, वो करवाना नहीं चाहते, है ना। मतलब ये तो यहाँ पर मालिक ने आपको बचाया है गाइस। अब देखो, अब आने वाले दो हफ्तों में क्या होगा कि किसी प्रॉब्लम का निजात, किसी समस्या का निपटारा आपकी लाइफ में होते हुए नजर आ रहा है, है ना। ये या तो दो हफ्तों में जब भी आप देखोगे ना, दो सप्ताह में आपके साथ होगा गाइस, या जब भी ये रीडिंग देखोगे ना उसके बाद में पूर्णिमा आएगी ना, तब देखना आपकी लाइफ में ऐसा कुछ होगा, ठीक है। तो इस बात के लिए रेडी रहना, कुछ ऐसा आपके साथ होने वाला है जो आपके लिए एक छोटा सा ही सही लेकिन एक चमत्कार से कम नहीं होगा गाइस। दो सप्ताह में आपका कोई काम बनता हुआ नजर आ रहा है। मुझे ऐसा लगता है गाइस दो सप्ताह में पैसा किसी प्रकार से आपके पास आता हुआ नजर आ रहा है। अगर आपसे किसी ने उधार ले लिया है, ठीक है, अगर वो रिटर्न नहीं कर रहे थे ना, तो अब देखना अपने आप, है ना, आपके कहे बिना वो रिटर्न होगा आपको, आपका पैसा आपके पास आएगा, ठीक है। ये भी हो सकता है। यहाँ सफलता का तो मैंने कहा ही है गाइस, क्योंकि नंबर सिक्स का कार्ड आया है तो सफलता आपको मिलती हुई नज़र आ रही है। और एक और अच्छी बात नज़र आ रही है गाइस कि आपका बिहेवियर ऐसा है लोगों की हेल्प करना, जितना आपका बन पड़े है ना, उतनी आप लोगों की हेल्प कर रहे हो, तो आपकी लाइफ की एक सिचुएशन ऐसी बन पड़ी है जहाँ पर आपको हेल्प की आवश्यकता है। दो हफ्तों में आपको किसी प्रकार की हेल्प मिलेगी। ये आपके कर्म है गाइस, जो गोम घाम कर एक कहते हैं ना पोटली के रूप में आपके पास आ रहे हैं, जहाँ पर आपको असहाय नहीं किया जाएगा, है ना, आपके लिए सपोर्ट अपने आप आ रहा है गाइस, ठीक। तो आपका भाग्य का साथ है, देख लो, आपके कर्मों का साथ है, है ना।
आपका संचित किया हुआ है गाइस, जो आपके पास लौट कर आ रहा है, दोबारा आ रहा है, ठीक है। ओ माय गॉड, ड्रैगन की एनर्जी, ये बहुत अच्छी एनर्जी होती है, बड़ी आशावादी एनर्जी होती है कि उम्मीद रखो, उम्मीद की लौ को जगाए रखो, सब कुछ आपके हाथ में है, इट्स अप टू यू, सब कुछ आपके हाथ में है गाइस, है ना। आपको अभी मतलब ये हो रहा है कि धैर्य नहीं रखा जा रहा हमारे, अब तो बिल्कुल बेसब्र हूँ, मुझसे एक पल का इंतज़ार नहीं हो रहा, जो कुछ भी अच्छा करना है मेरी लाइफ में आज ही करो, दो सप्ताह बहुत दूर की बात है, है ना। कहा ना यहाँ पर नाइन सिक्स की एनर्जी, असंतुलित एनर्जी बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। जैसे यहाँ पर मैंने कहा ना कि कोई कोई चाहता है कि चीज़ें अनफोल्ड हो जाए, कोई चाहते हैं कि चीज़ें अनफोल्ड ना हो अभी, ये विचार, यही यही संघर्ष, यही द्वंद्व एनर्जी का अपने अंदर चल रहा है, उसे काबू में करो गाइस, क्योंकि आने वाले समय में आप ड्रैगन की एनर्जी में आने वाले हो। कहाँ ये एनर्जी देखो, है ना, कि अपने अपने डर से बाहर ही नहीं आ रहा कोई इंसान। और यहाँ पर एनर्जी देखो, ऑप्टिमिस्टिक गाइस, एक आशावादी, एक क्रिएटिव एनर्जी जो अपने आप खुद ब खुद चीज़ों को क्रिएट कर ले, मैनिफेस्ट कर ले, है ना। ये आने वाले दो सप्ताह में आपकी मैनिफेस्ट की हुई इच्छा भी पूरी होगी। यहाँ पर भी मून की एनर्जी है गाइस, लेकिन यहाँ पर क्या है, एक एक हल्की सी कहता है ना कि मून की धारा लाइन है और यहाँ पर फुल मून है, यानी बिल्कुल आपकी लाइफ में जो असंतुलन आपके एनर्जी का बना हुआ ना, वो एनर्जी आपकी संतुलित होगी। और ड्रैगन की एनर्जी में आने का मतलब बड़ा पावरफुल होना का है, है ना। मतलब ये मैजिक को अपनी लाइफ में इनवाइट करने वाली बात के बारे में कहते हैं। ये कहते हैं अपनी एनर्जी को इस तरह डेवलप करना कि जो सोचो वो पूरा हो जाए, है ना। क्योंकि यहाँ पर आशावादी रहने को कहा गया है। कार्ड समझो, दोनों विपरीत है, ये निराशावादी और ये है आशावादी कार्ड, जो कहता है कि एक उम्मीद की लौ जगाए रखना, आशावादी होकर रहना, क्रिएटिव होकर रहना, ठीक है, और एक अच्छी न्यूज़ के लिए उम्मीद बनाकर रखना। क्योंकि यहाँ पर ये कह रहे हैं कि आपका मैनिफेस्ट क्या हुआ और आपकी इच्छा शक्ति आपके लिए कुछ कमाल करके लेकर आएगी, है ना। यहाँ पर आपका साहस का काम है गाइस। आप जो धैर्य नहीं रख पा रहे हो ना, मालिक कह रहे हैं धैर्य रखना भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर आप सकारात्मक हो गए और आपने अपनी एनर्जी का सदुपयोग कर लिया ना, तो कुछ कुछ चीज़ें वैसे ही आपको दो सप्ताह के अंदर अंदर मिलने वाली है, है ना। कहा ना गाइस, कुछ है जो बहुत नज़दीक में आपकी लाइफ में आ रहा है, लेकिन आपका ध्यान जो एक मैंने कहा ना अस्थिर हो रहा है, वो अस्थिर होने की वजह भी यही है गाइस। और बार बार एंजल साइन मिलने का मतलब भी यही है कि कि किन्हीं चीज़ों से आपका ध्यान हटाया जा रहा है। बेटा उधर देखने की आवश्यकता नहीं है, उधर अपना विचार उड़ेलने की, अपना इमोशंस उड़ेलने की आवश्यकता नहीं है, है ना। तो कभी-कभी कुछ चीज़ों को ना मालिक के हवाले छोड़ना चाहिए, कुछ चीज़ों को मालिक को सरेंडर करना चाहिए और इतना गंभीर होकर लाइफ में नहीं जीना चाहिए कि हमेशा दुख के बारे में सोचो आप। वो एनर्जी केवल मात्र नेगेटिव एनर्जी आपके चारों ओर घूम रही है। आप क्या मैनिफेस्ट कर रहे हो, क्या मैनिफेस्ट कर रहे हो गाइस? और फिर कह रहे हो कि ये, ये भी सोच रहे हो कि फिर से वही चीज़ें घूम घूम कर आ रही है। आप इनवाइट ही वही कर रहे हो। अच्छा इनवाइट क्यों नहीं कर सकते गाइस? अच्छा क्यों नहीं सोच सकते? देखो एक बात समझने की कोशिश करो, आपका बुरा सोचने से या खुद के बारे में बुरा कहने से कुछ चीज़ों में बदलाव हो जाएगा क्या? या जैसी जो चीज़ें चल रही है वैसे चलेगी? उल्टा ये है कि और ज़्यादा तकलीफ का सामना ना करना पड़ जाए। तो कभी अगर बुरे बुरे हालात बन गए ना गाइस, जहाँ पर परिस्थितियों ने थोड़े टाइम के लिए थोड़े टाइम के लिए आपको रोक दिया ना, वहाँ पर कोशिश करो अपनी एनर्जी से उन चीज़ों को बदलने की, है ना। कभी कभी इंसान को खुद में बदलाव लेकर आकर परिस्थितियों को बदलना पड़ता है। हर समस्या का समाधान अलग होता है, विचित्र होता है। और कई बार हमें आभास भी होता है कि ये समस्या का समाधान है, पर हमारी एनर्जी उसे एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं रहती। आप कुछ चीज़ों में एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, दिक्कत यही है। हाँ जी, बिल्कुल यही है। पर यहाँ पर मैं एक बात कहूँ, जैसे अगर आपको सुनने में भी आ रहा है ना कि आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, आपकी एनर्जी क्या चल रही है, उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रही कि आपकी लाइफ में कुछ अच्छा होगा या आपकी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। आप कह रहे हो इतने टाइम तक मैं नहीं हुई, अब क्या होगी, और इसी को आप इनवाइट कर रहे हो। जस्टिस का आता है ना, अभी तक मैं हुआ नहीं है, अब क्या होगा, है ना। ऐसा मत सोचो गाइस। जैसे ही अगर कोई आपको कहे, मैं ना केवल हमारे रीडिंग के बारे में बात कर रही हूँ, कभी भी कोई भी इंसान अगर आपको कहे आपकी लाइफ में ये मिरेकल होगा, आपके साथ ये जस्टिस होगा, जल्दी से उस एनर्जी को इनवाइट करो अपनी लाइफ में, उसे थाम लो जल्दी से कि ये एनर्जी मिली है, पता नहीं किस के रूप में या किसके ज़रिए मालिक ने मुझ तक ये मैसेज पहुंचाया और मैं उसे डिनाई क्यों करूं, इग्नोर क्यों करूं, है ना। उसे जल्दी से ले लो और तैयार रहो अपनी लाइफ में कुछ अच्छे बदलाव के लिए। यहाँ चीज़ें बदलेगी आपकी लाइफ में, है ना। यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम ख़त्म होने के बारे में बात कही जा रही है। और जैसे जिस तरीके से हो आप उस तरीके से एक्सेप्ट करो। आप अपना तरीका मालिक को मत बताना, मालिक इस तरीके से मेरी प्रॉब्लम को ख़त्म करना, है ना, ये मुझे यही चाहिए। आपकी सोच से अलग आपको चीज़ें मिलेंगी जिससे आप प्रसन्न होगे, जिससे आप सहर्ष स्वीकार करोगे गाइस। ऐसा नहीं है कि अगर आपको कुछ प्राप्त होगा तो उसमें भी आपको दुख होगा कि मेरा चाहा हुआ मुझे नहीं मिला है। आपका चाहा हुआ क्या, आपका चाहा हुआ से ज़्यादा कुछ आपको मिलेगा, पर आपकी प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी, है ना। और कुछ चीज़ों में आगे समय आपके लिए और क्लैरिटी लेकर आएगा गाइस।
एक समय निकलने के बाद में आपको कुछ चीज़ें और पता चलेगी, कुछ ऐसी चीज़ें अनफोल्ड होगी जो अभी आपके लिए सही नहीं है, जो कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि कुछ चीज़ें अभी अगर मुझे पता ना चले तो मेरे लिए फिर भी जीवन यात्रा काटना थोड़ा आसान है, है ना। पर जैसे कहते हैं ना गाइस कि आपको खुद को मालिक इतनी खुशी प्रदान कर देंगे कि कभी शिकायत ही नहीं रहेगी, कुछ भी अनफोल्ड हो ना आपके आपके सामने, बट आपको मालिक से शिकायत ना हो, इसके लिए कुछ चीज़ें आपके आपकी लाइफ में आपको एक कोई ब्लेसिंग मिलने के बाद में अनफोल्ड होगी गाइस, जिसे ना तो अभी आपका लेना देना है ना बाद में कोई लेना देना रहेगा। लेकिन कहता ना कि इंसान है गाइस, शिकायत करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाते, है ना। तो आपको शिकायत ना हो मालिक से, इस वजह से कुछ चीज़ें बाद में आपके सामने प्रस्तुत होगी, ठीक है। ये जैसे इनडायरेक्ट मैसेज आएगा इस मैंने उसी तरीके से बताने की कोशिश की। आने वाले दो सप्ताह में सबसे पहली बात आ रही है कि आपको किसी काम में सक्सेस मिलना गाइस, है ना। जो भी काम आपने किया है या जो कोई नया काम आप करना चाहते हो उसे पूरी शिद्दत से आप उस काम को करने की शुरुआत करोगे और उसमें कहीं ना कहीं आपका रुचि लगेगी, आपका मन प्रसन्न रहेगा, कहीं ना कहीं आप में साहस आएगा, आपका आत्मविश्वास का स्तर ऊंचा बढ़ेगा और कहीं ना कहीं आपको हेल्प भी मिलेगी। जो आपने पहले कभी किन्हीं लोगों की हेल्प करी होगी, हो सकता है उनसे ही या फिर कोई और लोग होंगे जिनसे आपको हेल्प मिलेगी, लेकिन ये भाग्य आपका आपके लिए मदद लेकर आ रहा है, है ना। जस्टिस आ रहा है गाइस, दो सप्ताह में आपके लिए जस्टिस आ रहा है। बिल्कुल गाइस आप इसके लिए तड़प रहे हो, है ना। कोई या तो कुछ चीज़ें जैसे यहाँ पर भी लग रहा है कि आभास है आपको और उन चीज़ों को लेकर आप मालिक से प्रे कर रहे हो कि मालिक मेरे साथ जस्टिस करो, मेरे साथ जस्टिस करो, ठीक है। दो सप्ताह में आपके साथ कोई बड़ा जस्टिस होगा गाइस। कोई ऐसे इंसान को लेकर हो सकता है कि कुछ चीज़ें खुलकर आपके सामने आए। जैसा यहाँ पर भी कहा जा रहा है ना कि एक समय निकलने के बाद में चीज़ें आपके सामने आएगी, ये जस्टिस होने के बाद में चीज़ें आपके सामने आएगी गाइस कि किसी इंसान ने किस स्तर पर आपका बुरा सोचा था। लेकिन कहता है ना कि उसके बाद में आपको शिकायत नहीं। जैसा अभी जस्ट थोड़ी देर पहले आया था कि कुछ खुशी मिलने के बाद में, कोई ब्लेसिंग मिलने के बाद में, ठीक है, आपको सामने कुछ चीज़ें ऐसी अनफोल्ड होगी जिससे आपके मालिक पर से शिकायत हट जाएगी। तो ये जस्टिस होने के बाद में आपको पता चलेगा गाइस कि किसी ने किस स्तर पर आपका बुरा सोचा लेकिन मालिक ने आपको बचा लिया। ये देखो, ये आपके कर्म आड़े आए, यानी किसी ने आपको किसी बुरी सिचुएशन में गिराने की कोशिश की है लेकिन मालिक ने उतना ही आपको ऊपर उठाया है गाइस। एक बात लग रही है गाइस कि कोई आ, कोई आपसे मतलब जैसे एक बहुत ज़्यादा शत्रुता वाला भाव या एक जैसा होता है द्वेष वाला भाव कि कोई चाहता नहीं कि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ जाओ, कोई चाहता नहीं कि आपके साथ कोई अच्छा बिहेवियर करे। मतलब हर किसी इंसान की लाइफ में होता है ऐसे इसे ना बहुत बड़ा बर्डन के रूप में मत लेना। अच्छी बात यह है हमारे साथ जो जस्टिस होना हो वो जस्टिस हो जाए, ठीक है। तो ये जस्टिस आपके साथ हो रहा है और जिसने भी आपके बारे में बुरा सोचा है ना, उनके उनके कर्म का फल मिलते हुए नजर आ रहा है गाइस। इन दो सप्ताह में आपको यही कहा जा रहा है कि आप किसी सिचुएशन में जीतते हुए नजर आ रहे हो गाइस, ठीक है। तो ये भी बताया जा रहा है कि आने वाले दो सप्ताह में आपके लिए कोई जस्टिस आ रहा है। प्रॉब्लम भी कोई ख़त्म हो रही है, ये भी जस्टिस हो सकता है, या अगर यही चाहते हो तो ये भी हो सकता है। और अगर किसी ने आपके साथ बुरा बिहेवियर किया है तो उस संबंध में भी आपके साथ जस्टिस होता हुआ नजर आ रहा है। वैसे भी देखो गाइस, ड्रैगन की एनर्जी में आ रहे हो तो आप खौफ उत्पन्न नहीं करोगे क्या लोगों के लोगों के लिए, है ना। मतलब बुरे लोगों के लिए आपकी एनर्जी वो नहीं है जो आप किसी को हानि पहुंचाओ, आपकी एनर्जी वो है जो आपके लिए एक ढाल का काम करती है, है ना। तो बिल्कुल कुछ ऐसा आप बड़े मतलब आपकी एनर्जी ऐसी रहेगी बुरे लोग आपसे दूर रहे। ओके, देखो मैरिज का प्रपोजल आते हुए नजर आ रहा है गाइस। यहाँ पर प्रपोजल क्या, यहाँ पर शादी तय होते हुए भी नजर आ रही है, क्योंकि टेन ऑफ कप्स का कार्ड आया है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड आया है जो एक हैप्पीनेस के बारे में, परिवार के साथ अच्छे पल बिताने के बारे में, मैरिज के प्रपोजल आने के बारे में, यूनियन होने के बारे में, रीयूनियन होने के बारे में, इस बारे में बात कहता है। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि एक कमिटमेंट आपके लिए आ रहा है, एक लविंग रिलेशनशिप आपके लिए आ रही है। आपके बच्चों को लेकर हो सकता है कोई अच्छी खबर सुनने को मिले, या बच्चों के साथ मनमुटाव चल रहे हैं उसको लेकर कोई जस्टिस चाहते हो कि मालिक सब कुछ अच्छा हो जाए, तो वो भी होते हुए नजर आ रहा है। मतलब एक खुशी वाले पल गाइस, जहाँ पर इंसान की इमोशन जो है ना वो वो मतलब जहाँ पर इंसान का मन जो है ना वो खुश हो जाए कि मेरे परिवार का वातावरण अच्छा चल रहा है, अब मुझे सिर्फ अपने काम पर फोकस करना है, मुझे मेरी एक चिंता ख़त्म हो गई है ना। मतलब पर्सनल लाइफ को लेकर जो दुख आपका बना हुआ है वो ख़त्म होते हुए नजर आ रहा है। या कहीं ना कहीं कह लो गाइस कि आने वाले दो सप्ताह में कुछ परिवार का वातावरण ऐसा बनेगा जहां आपसी समझ बहुत अच्छी चलेगी। जहां पर अभी किन्हीं लोगों की लाइफ में चल रहा है कि एक दूसरे के प्रति परिवार में ही अपनों के भीतर बहुत नज़दीक में गाइस कि जहाँ पर अविश्वास उत्पन्न हो रखा है, जहाँ पर एक दूसरे पर बिलीव ही नहीं है। ये समझा जा रहा है कि एक कोई दूसरे के साथ बहुत बुरा कर लेगा, हक छीन लेगा या फिर गलत बिहेवियर करेगा, दुश्मन समझ रहे हैं एक दूसरे को और परायों को अपना माना जा रहा है। ये विचित्र बात, ये विचित्र घटना, ये कहते हैं ना उल्टी रीति, ये चल रही है कि जहाँ अपनों पर बिलीव करना चाहिए वहाँ पर परायों पर बिलीव किया जा रहा है, और जहाँ पर परायों को बात नहीं कहनी चाहिए, अपनों को कहनी चाहिए, वहाँ पर अपनों को नहीं कही जा रही है, बाहर के लोगों को कही जा रही है।
ये उल्टा सिचुएशन चल रही है गाइस, और ये चीज़ें सीधी होती हुई, है ना, ये चीज़ों में बदलाव आते हुए ये भी नज़र आ रहा है। अपनों का ट्रस्ट वापस से अच्छा होता हुआ, अपनों की समझ आपस में अच्छी होती हुई ये नज़र आ रहा है, ठीक है। परिवार में कोई हो सकता है गाइस गेट टुगेदर हो, किन्हीं लोगों का आगमन हो, या फिर हो सकता है किसी प्रकार का आप 2 सप्ताह में कोई छोटा ही सही बर्थडे हो सकता है, एनिवर्सरी हो सकती है, कुछ आ, कुछ कुछ अच्छे वातावरण बनते हुए नज़र आ रहा है गाइस, है ना। हंसी खुशी का माहौल बनता हुआ नज़र आ रहा है, मतलब परिवार का वातावरण सुखद रहने वाला है, ठीक है। अगर कला कलेश चल रहे हैं ना तो वो कला कलेश ख़त्म हो जाएंगे 2 सप्ताह में। और अगर मैरिज में कोई दिक्कत चल रही है, थर्ड पार्टी है, तो उसको लेकर देखो जस्टिस 100% है गाइस। फिक्र ही मत करो, आपको कोई प्रयास नहीं करना इस पर, अपने आप जस्टिस आ रहा है आपके लिए, ठीक है। कहा ना, यहाँ पर वैल्यू बढ़ती हुई, यहाँ पर वापस इमोशंस फुलफिल होते हुए, यहाँ पर जो आपके साथ पक्षपात हुआ ना उसको लेकर बहुत बड़ा न्याय। यहाँ पर लग रहा है आपके साथ बहुत ज़्यादा पक्षपात हुआ है कि आपको जहाँ वैल्यू दी जानी चाहिए, जहाँ तवज्जो दी जानी चाहिए, उतनी तवज्जो वैल्यू आपको ना मिली है और आपको कंपेयर किया गया हमेशा, है ना। मतलब किसी भी इंसान के साथ, हर किसी के साथ ये, और ये बहुत गलत बात है, ये सहनीय नहीं होती। आपको कंपेयर किया गया या हमेशा आपको प्रायोरिटी, प्राथमिकता नहीं दी गई, ये कहीं ना कहीं आपको खलता है कि आप सबको अपनी, मतलब जो आपके दिल के करीब होते हैं ना, वहाँ पर आप प्राथमिकता देते हो, आप, आप स्थिति को समझने की कोशिश करते हो कि किस समय में मुझे किस बात को लेकर, किसी किस इंसान को लेकर प्राथमिकता देनी है, है ना। ये आप अच्छे से समझ रहे हो, लेकिन जब बारी आपकी आती है तो वहाँ पर आपके साथ हो जाता है पक्षपात, और ये चीज़ें आपको सहन नहीं होती, है ना। ये चीज़ों से छुटकारा मिल रहा है गाइस आपको। अब आपको ये एहसास होगा, कोई आपको ये एहसास कराएंगे, स्पेशल फील करवाएंगे कि आप उनकी प्राथमिकता हो। Okay, the dreamer, the magician. Okay, ये एनर्जी कहीं ना कहीं मैच करती है गाइस कि मैजिशियन की एनर्जी में आ जाना, सारी स्थितियाँ कंट्रोल में आना। यहाँ पर कह रहे हैं कि कुछ स्थितियाँ कंट्रोल पे नहीं है। ये देखो, सारी नेगेटिविटी ख़त्म होनी, जो वर्क किया है आपने, जितनी मेहनत की है उसका रिवॉर्ड मिलना, सारी दुविधाएं आपकी ख़त्म होनी, और विक्ट्री यहाँ पर भी है गाइस। देखो, काम का बर्डन तो काफ़ी टाइम हो गया, ये एक चीज़ आ रही है कि आने वाला समय आपको वर्कोहॉलिक बनाने वाला है गाइस। तो जितना आराम करना है, रेस्ट करनी है ना, कर लो, या अभी आपके पास समय है, अपनी हेल्थ को ठीक करने की जितनी कोशिश करोगे उतना अच्छा रहेगा, क्योंकि आने वाला समय खुशी खुशी आपको वर्कोहॉलिक करने वाला है। ये ऐसा नहीं है कि मजबूरी के कारण आप वर्कोहॉलिक होंगे ना, आपका भाग्य ना अच्छी एनर्जी को आपकी लाइफ में लेकर आएगा गाइस। काफ़ी सारे लोगों के इर्द गिर्द में आप रहने वाले हो या काफ़ी सारा काम ऐसा, ज्ञान ऐसा, कुछ ऐसा गाइस जो आपको सफलता की राह पर पहुंचाए। तो जाहिर सी बात है गाइस, उसके लिए आपका टाइम, आपका रूटीन चेंज होगा, आपका, आपकी मेहनत ज़्यादा लगेगी गाइस। आपको मेंटली थोड़ा स्ट्रांग रहना है, शरीर को, स्वास्थ्य को ठीक करने की आवश्यकता है ताकि आप अपने काम में एकाग्रता दे पाओ गाइस, क्योंकि यहाँ बड़ी सफलता की तरफ आपके कदम बढ़ रहे हैं। तो वहाँ पर संघर्ष नहीं कह रही हूँ गाइस, संघर्ष तब होते हैं जब कोई इंसान का जैसे आधे घंटे का काम एक घंटे में चला जाता है, या एक बार में जो काम बनना होता है उसे दो बारी में वो काम बनता है। जब अपनी सफलता के लिए कोई इंसान मेहनत करे तो वो संघर्ष नहीं है गाइस, है ना, वो सफलता का डंका है जो शोर मचाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका संघर्ष नहीं लग रहा है, यहाँ पर आपकी मेहनत और उसका रिवॉर्ड, आपकी मेहनत और उसका रिवॉर्ड, कर्म, मेहनत और सक्रियता, ये परिणाम देती हुई नजर आ रही है। ये आपके जीवन को लेकर जस्टिस है गाइस, ये आपको मैजिशियन के पावर में लेकर आना, जहाँ किसी इंसान का ना इतना अपने आप में खुद को पावरफुल भी समझना, आत्मविश्वास का लेवल बढ़ना, ये ड्रैगन की एनर्जी के साथ ये कॉम्बिनेशन, मतलब इसके बारे में शब्द नहीं है गाइस, शब्द नहीं है। कोई इंसान अपने आप को कमज़ोर भूल कर भी सपने में भी नहीं सोच सकता, क्योंकि परिस्थितियाँ और हालात पर काबू पाने वाला इंसान बनता है वो। अरे क्या दुख है, क्या प्रॉब्लम है, होगी साइड में, मुझे इनसे कोई लेना देना नहीं है ना, मुझे लाइफ में आगे बढ़ना और सक्सेस पानी है। और जो अपने में हुनर है या फिर अपना किसी काम को करने की निपुणता है ना, उस पर बिलीव रखना, खुद पर बिलीव रखना। अब मुझे किसी बात की टेंशन ही नहीं, मुझे मेरा काम पता है, मुझे किस तरीके से चलना है, मुझे मुझे रास्ता मिल चुका है, है ना। अब मुझे हर एक बुरी चीज़ को इग्नोर करके सिर्फ इस चीज़ के लिए, किंग के लिए, क्वीन के लिए, उस एनर्जी के लिए आगे बढ़ना, मैजिशियन के पावर में आना। जो सपने संजो रखे हैं ना, उसकी तरफ आपके कदम बढ़ेंगे गाइस, अपने आप परिस्थितियाँ बनेगी। थोड़ा आप अपनी तरफ से कोशिश करना, क्या कोशिश करोगे? सकारात्मक रहना है, खुद के बारे में अच्छा बोलना है, और सबसे ज़रूरी आपके लिए है मिरर के सामने खड़े होकर ना अपने बारे में अच्छा बोलो, अच्छा सोचो, है ना। ये आपके आत्मविश्वास के लेवल को बढ़ाएगा गाइस। सिंपल सी चीज़ है, आईने के सामने खड़े होकर क्या बोलना है, कोई भी परिस्थिति के हारे आप नहीं हो, सारी परिस्थिति आपके कंट्रोल में है, मालिक के कंट्रोल में है, ठीक है। कोई तकलीफ नहीं है, कोई दुख नहीं है।
और ये सच हो जाएगा। <laughs> ये सच में सच हो जाएगा। क्या पता गाइस आपके बोलने मात्र से आपकी एनर्जी जो यहाँ पर भी पता चल रही है कि कुछ सोचा, कुछ बोला, आपकी इच्छा शक्ति काम कर गई, वो परिणाम लेकर आ गई। कभी कभी कुछ चीज़ों में ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती है, पर वहाँ इंसान बहुत ज़्यादा मेहनत करता है और उसका परिणाम भी कुछ नहीं निकलता, ज़ीरो होता है। और कुछ चीज़ों में भाग्य का साथ ऐसा मिलता है और अपनी एनर्जी इतनी मेहनत कर देती है एक बार बोलने से कि जहाँ पर परिणाम बड़ा शुभ निकलता है। ये होता है, कई वो बार होता है आपके साथ कि कुछ सोचा और वो हो गया, क्योंकि वहाँ पर इच्छा शक्ति कमाल कर रही है, वहाँ पर नेगेटिविटी का आलम नहीं है, है ना। तो वो तो होना ही है गाइस। तभी भी आप समझने की कोशिश करो। कभी-कभी अगर हम अपना मूल्यांकन करें ना, हमें खुद समझ में आ जाए हमारे समस्या का समाधान क्या है, लेकिन दिमाग जो होता है ना और चीज़ों में भटक जाता है, वो उस जगह पर एनर्जी भेजता ही नहीं जहाँ पर वाकई में समस्या का समाधान होता है। होता है या नहीं होता? इन चीज़ों को समझने की कोशिश करो। मैजिशियन के पावर में आओगे गाइस, ठीक है। और लाइफ में अच्छा भी होगा, जो सपने आपके हैं वो पूरे होंगे, एक नई स्टार्ट आपकी लाइफ में होगी। अपने आप पर ट्रस्ट रखना, अपने डर को एक साइड कर देना गाइस। किसी भी प्रकार का डर रखना ही नहीं है, है ना। कुछ भी किसी भी प्रकार का डर नहीं रखना है, ठीक। और फेथ रखना मालिक पर। जितनी नकारात्मकता आपके आसपास में दिख रही है ना, उतने सकारात्मक आप होगे, ठीक है। और जैसा कहा कि अपनी हेल्थ पर ध्यान रखने की कोशिश करो, और जैसा कहा अपनी हेल्थ पर ध्यान रखने की कोशिश करो, अपनी हेल्थ को ठीक करने की कोशिश करो। अगर कोई बुरी आदत है तो प्लीज़ उस आदत का त्याग कर दो, क्योंकि लाइफ में कुछ अच्छा आने वाला है मेरे शेर, मेरे योद्धा। बिलीव रखना, सब कुछ अच्छा होगा, चिंता मत करना और मालिक पर बिलीव रखना और जो अच्छे काम आप कर रहे हो उसको ही कंटिन्यू में रखना, ठीक है। वर्कोहॉलिक होने वाले हो, आपके समय का, आपके जीवन का सदुपयोग होने वाला है आपके द्वारा, मालिक के द्वारा। आपकी एनर्जी का कोई अब दुरुपयोग नहीं करेगा। जो आपकी एनर्जी है, जो आपकी ब्लेसिंग है, वो आपके काम आने वाली है। तो इन दो हफ्तों में हो सकता है कोई अपॉर्चुनिटी आ जाए, कोई ऐसा सोर्स आ जाए जिसका आप इंतज़ार कर रहे हो, है ना, जिससे आप पाना चाहते हो, जिससे आपको सफलता मिले, या आपके हुनर को आप पहचान लो, आप अपनी क्रिएटिविटी को पहचान लो। कोई काम ऐसे ही एक बार कहते हैं ना कि तुक्का लगना कि वही मैं करके देखूं और वो पता नहीं कैसे सक्सेस की तरफ आपको आगे बढ़ा दे। कभी-कभी ऐसा होता है गाइस, है ना। तो जो भी विचार मन में आता है कि एक बार मैं इस काम को ट्राई करके देखूं, है ना, तो उस काम को ट्राई करना ताकि आपको सक्सेस मिले, ठीक है। और जो भी सपने इन दिनों में आते हैं ना गाइस, उसको या तो नोट करके लिख, लिख कर रख दो, या फिर उन पर विचार करो कि सपने आपको क्या कहना चाहते हैं। ऐसा लग रहा है एंजल्स आपको सपने के माध्यम से कुछ कहना चाहते हैं। अभी इन दिनों में एक जैसा सपना आपको आ रहा है जो कहीं ना कहीं या तो हो सकता है कि किसी प्रकार की जस्टिस के बारे में बता रहा है, या कुछ आपकी लाइफ में होने वाला जो एक बेचैनी आपको लग रही है ना, जो एक नेगेटिव थॉट इन दिनों में आ रहे हैं ना, उसको लेकर हो सकता है कि थोड़ा संभालने की कोशिश कर रहे हैं कि आप परेशान मत हो, ठीक है। तो अगर देखा जाए गाइस तो आपकी एनर्जी और आपका जीवन अच्छा होते हुए, सकारात्मक होते हुए और मालिक की कृपा आप पर बरसते हुए नजर आ रही है। तो असुरक्षा किसी भी प्रकार से आपकी लाइफ पर नहीं है, ना आप पर है। तो निश्चिंत होकर जियो और अभी फोकस करना है तो अपने कैरियर पर फोकस कर लो, अपनी एनर्जी को डेवलप करने में फोकस कर लो और अपने स्वास्थ्य को ठीक करो, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है, मैंने 3 बार कहा है, कुछ विशेष है इस वजह से कह रही हूँ। बुरी आदत है तो आज ही, कल का भी नहीं कह रही, आज ही त्यागने की कोशिश करो, ये हो जाएगा, कैसे नहीं होता, ठीक है। और पानी खूब पिया करो, कोई कोई है जो पानी कम पीते हैं, पानी अच्छे से पियो, <laughs> ठीक है ना। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।